एक दिन कौतम बुध एक व्रिक्ष को नमन कर रहे थे। यह देखकर उनके एक शिष्य को बड़ी हैरानी हुई। उसने महात्मा बुद्ध से पूछा भगवन आपने इस व्रिक्ष को नमन क्यों किया? शिश्य की बात सुनकर महात्मा बुद्ध बोले क्या इस व्रिक्ष को नमन करने से कुछ अन्होनी हो गई? बुद्ध का प्रशन सुनते ही शिश्य ने उत्तर दिया नहीं भगवन ऐसी बात नहीं है, किन्तु मुझे यह देखकर बड़ा अच्रज हो रहा है कि आप जैसा महान व्यक्ति इस व्रिक्ष को नमस्कार कर रहा है। व्रिक्ष नहीं तु बात का जवाब दे सकता है और नहीं आपके नमन करने पर अपनी खुशी जाहिर कर सकता है। अपनी एक अलग भी भाशा है। अपना सम्मान होने बर ये जूम कर प्रसन्नता और क्रतग्यता दोनों ही व्यक्त करते हैं। इस व्रिक्ष के नीचे बैठकर मैंने साधना की। इसकी पत्तियों ने मुझे शीतलता दी और धूप से मुझे बचाया। इसके प्रती क्रतग्यता व्यक्त करना मेरा कर्तव्य है। और हम सब भी को प्रकरती के प्रती हामेशा क्रतग्य बने रहना चाहिए। क्योंकि प्रकरती की हमें सुन्धर और सूहर जीवन देती है। फित शिष्य को व्रिक्ष की ओर देखने का इशारा करके बुद्ध बोले। तुम जड़ा इस व्रिक्ष को देखो इसने मेरे धर्नेवाद को कितनी खुपसूर्ती से लिया है। और जवाब में यह मुझे जूम कर बता रहा है कि आगे भी वह सभी को यों ही अपनी सेवाएं देता रहेगा। बुद्ध की इस बात पर शिष्य ने व्रिक्ष को देखा और उसे लगा कि सच्पुच व्रिक्ष एक अलग ही मस्ती में जूम रहा था। और उसके जूमती हुई पत्तियां, शाखाएं और फूल मन को एक अद्भुत शान्ती दे रही थी। और यह देखकर शिष्य खुद को भी व्रिक्ष के सामने सम्मान पूर्वक जुकाए बिना ने रह सका। जी हाँ दोस्तों, क्या कभी आपने भी पहचानी है? हवा की सरसराहट और चिडियों की चहचाहट, समुद्र का शोर और जंगल में नास्ते मोर, इनका नहीं कोई मोल, क्यूकि प्रकर्ती है अन्मोल। जी हाँ दोस्तों, प्रकर्ती ही हमें सिखाती है जीवन जीने की कला, सुधिड होकर भी प्रिक्ष देते हैं लताओं को बना हाँ, जी हाँ फूनों से सीखना चाहिए कि जीवन में रंग किस प्रकार भरते हैं, पेडों से सीखना चाहिए कि जीवन में उचायों को कैसे चुआ जाता है, कलियों से सीखिए मुस्कुराने की कला, काटों से सीखिए कश्टों से उबरना, पत्तों से सीखिए कि मस्ती में कैसे जूमते और तेहनियों से सीखिए कि दूसरों को साहारा किस प्रकार दिया जाता है और ये प्रकर्ति आपको जीवन जीना सिखा देगी